जय हिंद बच्चों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने परिवार ADDA247 पर। मैं आपका दोस्त, आपका होस्ट, आपका बड़ा भाई इंग्लिश मेंटोर आदित्य तिवारी। आदित्य भैया आप सभी के सामने आज चैप्टर नंबर वन जो हमारी क्लास इलेवेंथ की बुक वन Hornbill का है। नाम क्या है बेटा? The portrait of the lady, the portrait of a lady, जिसको हम लोग आज पढ़ने वाले हैं बेटा। खुशवंत सिंह ने इसे लिखा हुआ है और इसकी हम लोग समरी पढ़ चुके हैं। समरी एक तरीके से एक मूवी की जैसे ट्रेलर होता है, उसी तरीके बेटा समरी क्या होता है, किसी भी मूवी के लिए एक ट्रेलर का काम करता है। तो आज हम मूवी पढ़ने वाले हैं। चलो आ गए हैं बेटा, देख लेते हैं कमेंट सेक्शन में कौन कौन आ गया भाई। अनस्वरा नायर, काजल, चांदनी, नैन्सी, सोनाली मौर्य, और कौन है भाई? हम्म, मॉडर्न स्टूडेंट, जय हिंद बेटा। सभी बच्चों को जय हिंद, प्यार भरा नमस्कार। चलो करते हैं क्लास की शुरुआत, क्योंकि चलो हेलो हेलो सभी को हेलो हाय। आरजू राठी जय हिंद बेटा। संध्या सिंह हेलो बेटा। चलो शुरू करते हैं क्लास को। तो the portrait of lady किसने लिख रखा है भैया? ये लिखा है खुशवंत सिंह ने। बेसिकली हम लोग पढ़ चुके हैं किसके बारे में बताएंगे, अपनी दादी के बारे में चर्चा करेंगे। किसके बारे में? दादी के बारे में। आ गया कि नहीं आ गया यार? चल नहीं रहा है ये, ऐसा क्यों? अच्छा चलो थोड़ा सा समय ले रहा है। चलो शुरुआत करते हैं यहाँ से, है ना। Class 11 the portrait of lady. बेटा आपके लिए बहुत ही खास चीज़ें की गई हैं, है ना, थोड़ा पढ़ाई पर ध्यान देंगे। हर्षिता कौर गुड इवनिंग बेटा, जय हिंद सभी को, जय हिंद बेटा। रैम्बो द लैब्राडोर सभी को जय हिंद, है ना, सभी को प्यार भरा नमस्कार, जय हिंद। सब कुछ जो भी बोलना था बोल लिया हमने। चलो अब हम पढ़ाना शुरू करते हैं। तो the portrait of a lady बोल रहा है my grandmother like everybody's grandmother was an old woman. अच्छा पहले मैं पढ़ाना शुरू करूं उससे पहले हम जान लेते हैं मैंने क्या, क्या खास किया आप लोगों के लिए। बेटा ये देख रहे हो इतनी जगह खाली पड़ी हुई है, इसमें कुछ तो होगा। हाँ बिल्कुल है। पहली बात तो मैंने इंपॉर्टेंट वर्ड जो है मैंने आपके लिए क्या कर दिए बेटा, मार्क कर दिए हैं ताकि आपको अलग से वो दिख जाए जब मैं पीपीटी दूंगा ग्रुप पर। साथ ही साथ बेटा जितने भी वर्ड्स हैं जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है उन सभी की मैंने वर्ड मीनिंग भी लिख दी है ताकि आपको परेशान ना होना पड़े, अलग से गूगल ना खोलना पड़े, डिक्शनरी ना खोलना पड़े। आपके लिए वन शॉट सोल्यूशन होगा ये जो आपकी पीपीटी है ना। यहाँ पर आपको सारी मीनिंग्स मिल जाएंगी, सब चीज़ आप समझ जाएंगे, ठीक है ना, कोई समस्या नहीं है तो बहुत अच्छी बात है। बढ़ जाएंगे आगे। तो my grandmother like everybody's grandmother, मेरी जो दादी माँ थी, जैसे सबकी दादी माँ होती हैं, वॉज एन ओल्ड वुमेन, एक वृद्ध महिला है ना, जैसे सबकी दादी माँ वृद्ध होती है भैया, मेरी भी दादी माँ वृद्ध है, कोई नई बात नहीं है इसमें, ठीक बात है। चलो आगे, she has been old, she had been old and wrinkled for the twenty years and I had known her, है ना, दैट I known हर। वो बोल क्या रहा है भाई, जो राइटर है, जो खुशवंत सिंह है, बोल रहे हैं कि she had been, वो रही है, बहुत समय से रही है, क्या रही है, she had been old and wrinkled, वो बुजुर्ग रही हैं और रिंकल्ड। रिंकल्ड का मतलब क्या होता है, हैविंग लाइंस और फोल्ड्स। मैंने आपको कल भी बताया था प-, पिछली क्लास में कि रिंकल्ड का मतलब होता है जो नहीं झुर्रियां आ जाती चेहरे पर, उसी को हम बोलते हैं रिंकल्स।
तो उसी तरीके से my grandmother like everybody's grandmother was an old woman, है ना, सभी की ग्रैंड मदर्स के तरीके, सभी की दादी के तरीके, मेरी दादी भी बुजुर्ग महिला है। She had been old and wrinkled for the twenty years, जब से मैं उन्हें देख रहा हूँ तब से वो बुजुर्ग हैं और झुर्रियों से भरी हुई हैं अपने चेहरे में, ठीक है ना। People said that she had once been young and pretty and had ever had a husband, but that was hard to believe. लोग क्या कहते हैं, पीपल सेड, लोग कहते हैं दैट कि she had once been young, कि वो कभी यंग भी थी, कि वो कभी जवान भी थी, लेकिन उसके लिए मानना कठिन है। लोग कहते हैं कि वो कभी जवान भी थी, एंड प्रिटी और सुंदर थी, and had ever, and had ever a husband, और उनका एक पति भी था, but that was hard to believe, लेकिन ये हार्ड टू बिलीव है। अब आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि ऐसा क्यों है, खुशवंत सिंह के लिए, ऑथर के लिए ये हार्ड टू बिलीव क्यों है, उसको ये पचाने में बात कठिन क्यों लग रहा है। तो चूँकि आपको यहीं पर मिल गया कि पिछले 20 सालों से, कितने, पिछले 20 सालों से वो अपनी दादी माँ को देख रहा है और पिछले 20 सालों से दादी माँ जैसी दिख रही है वैसी की वैसी दिख रही है, मतलब इतनी बूढ़ी हो चुकी है कि अब उससे ज़्यादा बूढ़ी हो नहीं सकती हैं, वो रिंकल्ड हैं, उनके चेहरे पर झुर्रियाँ हैं, शरीर उनका जर्जर हो चुका है, और तभी उसको ये मानने में कठिनाई होती है कि कैसे मेरी दादी माँ कभी जवान रही होंगी, ठीक है ना। बात समझ में आ रही है, बहुत अच्छी बात है बेटा। एक बार क्लास को शेयर कर देंगे, जो भी बच्चे उत्सुक हैं क्लास को शेयर करने में, जिनको भी अच्छा लगता है मुझसे पढ़ना, वो लोग शेयर कर देंगे, बाकी नहीं भी करेंगे तो भी फिलहाल कोई समस्या नहीं आज की क्लास के लिए, कल तो हम देख लेंगे। आगे, my grandfather's portrait hung above the mantelpiece in the drawing room. मेरे जो ग्रैंडफादर हैं, मेरे जो कौन है, मेरे जो दादाजी हैं, उनका पोर्ट्रेट यानी कि उनकी तस्वीर, पोर्ट्रेट का मतलब क्या होता है बेटा, पोर्ट्रेट का मतलब होता है तस्वीर, फोटो, है ना, फोटोग्राफ। हंग का मतलब क्या होता है बेटा, टंगी हुई है, अबव the mental piece, किसी चीज के ऊपर, किसके ऊपर, above the mantelpiece. Mantelpiece क्या होता है बेटा, एक स्ट्रक्चर होता है लकड़ी का, मार्बल और स्टोन का, अबव द अराउंड और, uh, above and around a fireplace. बेटा पहले के घरों में जहाँ ठंडी होती थी, ज़्यादा पड़ती थी, तो घरों में एक जगह होती जहाँ पर अंगीठी बनी होती, तो एक जगह होती थी अंगीठी जहाँ पर रखी जाती थी, उसी के ऊपर उनकी फोटो लगी हुई है। मेरी बात समझ में आ रही है? मेरी बात समझ में आ रही है, सही है बिल्कुल बेटा। उज्जवल सिंह, आपको नोट्स अभी मैं डाल दूँगा, ये क्लास खत्म होने के बाद ही, ठीक है ना। चलो अच्छा किया आपने मुझे याद दिला दिया। दीपांशु बेटा बहुत जल्दी ही हर चीज़ स्टार्ट होगी, आप लोग अपने आपको थोड़ा सा थाम करके रखेंगे तो हर एक चीज़ आप पढ़ पाएँगे और बहुत ही दिलचस्पी के साथ पढ़ पाएँगे। देखते हैं बेटा, है ना। And my grandfather's portrait hung above the mantelpiece in the drawing room. और जो मेरे ग्रैंडफादर हैं उनका जो फोटो है वो कहाँ पर टंगी हुई है बेटा, वो मेंटल पीस यानी कि जो एक जगह है इसमें मैंने बता रखा है आपको, उसके ऊपर लगी हुई है। ही वोर अ टर्बन, उन्होंने वोर मतलब वियर की सेकंड फॉर्म होती है वोर, उन्होंने एक बड़ी टर्बन पहन रखी है, है ना, बड़ी पगड़ी पहन रखी है, पगड़ी को बोलते हैं turban. And loose fitting clothes, और ढीले ढाले कपड़े पहन रखे हैं फोटो में। His long white beard covered the best part of his chest, उनका जो लॉन्ग लंबा व्हाइट बियर्ड, उनकी जो लंबी बियर्ड है मतलब कि दाढ़ी है, वो क्या कवर करती, covered the best part of his chest and he looked at least hundred years old. यानी कि जो उनके दादाजी हैं उनकी यहाँ पर तस्वीर को व्याख्या करा है ये जो तुम्हारे कौन है बच्चा पूछ रहा है difference between old and elder, बताते हैं बेटा, दो मिनट का समय दो। मैं क्या बता रहा था, तो जो उसके दादाजी है उसकी फोटो टंगी हुई है मेंटल पीस के ऊपर, और फोटो के बारे में बता के आ रहा है कि भैया उन्होंने एक पगड़ी पहन रखी है, कपड़े ढीले ढाले से पहन रखे हैं, और जो उनकी दाढ़ी है इतनी लंबी और सफ़ेद है कि वो जो बेस्ट पार्ट ऑफ, ये नहीं, ये बेस्ट पार्ट ऑफ चेस्ट होता है ऊपर वाला, ये पूरा ढक रखा है, ठीक है ना। अब ठीक है, अब बच्चा क्वेश्चन पूछ रहा था हमसे, उसका आंसर दे दिया जाए। आओ, बच्चा हमसे क्वेश्चन पूछ रहा है कि भैया ओल्ड और एल्डर में अंतर क्या होता है। बेटा एल्डर हम तब यूज करते हैं जब हमारा ब्लड रिलेशन होता है किसी के साथ, है ना। जब हमारा किसी के साथ क्या होता है बेटा, ब्लड रिलेशन होता है। जब हमसे कोई, जब हमारा कोई सगा यानी कि जिससे हमारा खून का रिश्ता वो हमसे बड़ा होता है तो हम एल्डर का यूज़ करते हैं, और ओल्ड का यूज़ करते हैं किसी भी बड़े व्यक्ति के लिए, है ना, जो भी आपसे एज में अधिक हो, जिसकी भी एज आपसे ज़्यादा होगी उसके लिए आप ओल्ड बोल सकते हो। जैसे कि अगर तुम्हें मेरे लिए बोलना है तो तुम क्या बोलोगे, दैट आदित्य भैया, दैट आदित्य भैया इज ओल्डर देन मी, ठीक है ना। मान लो इस मी बोलने वाले बच्चे का नाम है राज, ठीक है ना, कि आदित्य भैया इज ओल्डर देन मी, क्योंकि मैं आपका भैया हूं, मैं आपको पढ़ाता हूं, लेकिन मैं आपका सगा भाई नहीं हूं। लेकिन अगर राज का एक बड़े भाई का नाम है हरीश, राज के मान लो एक बड़े भाई का नाम क्या है हरीश, तो क्या बोलेगा राज कि हरीश भैया, हरीश भैया इज माई एल्डर ब्रदर। मेरी बात समझ में आ रही है? तो यही अंतर होता है बेटा एल्डर में और ओल्डर में, है ना। ओल्डर का मतलब होता है बेटा जो खून के रिश्ते से रिलेटेड नहीं है, और एल्डर का मतलब होता है जो आपसे खून के रिश्ते से रिलेटेड है, ठीक है ना। बहुत अच्छी बात है, बात समझ में आ रही है सभी को, ठीक है। बढ़ते हैं आगे। अरे यार थोड़ा सा मेल फंक्शनिंग कर रहा है, एक वर्ड होता है मेल फंक्शनिंग, पता है आप लोगों को मेल फंक्शनिंग का क्या मतलब होता है? चलो, मेल फंक्शनिंग यानी कि जब कोई चीज़ अच्छी तरीके से काम नहीं करती है, परेशान करती है थोड़ा सा, उसी को बोलते हैं मेल फंक्शनिंग। बढ़ जाओ भाई आगे, आ गई। तो he did not took a sort of person who would have a wife और चिल्ड्रन, यानी कि जो उसके दादाजी हैं, जो उसके दादाजी की फोटो है, उसको देख करके क्या बोल रहा है, ही डिड नॉट लुक, वो कैसे नहीं दिखते हैं, द सॉर्ट ऑफ पर्सन, एक ऐसे व्यक्ति, एक मिनट का समय देना बेटा, हेलो, आपसे मैं बाद में बात करता हूँ, अभी मैं क्लास ले रहा था जी। चलिए, तो he did not look the sort of person, वो एक ऐसे व्यक्ति नहीं दिखते हैं who would have a wife, जिनकी एक वाइफ होंगी, जिनकी एक पत्नी होंगी या जिनके बच्चे होंगे, यानी कि वो इतने ज़्यादा बुजुर्ग दिख रहे हैं, सौ साल तक के दिख रहे हैं कि उनका ऐसा देख करके लगता नहीं कि इनकी कभी वाइफ भी होगी और बच्चे भी होंगे। ही लुक्ड एज, उनको देख करके ऐसा लगता है if he could only have lots and lots of grand children, उनको देख करके ऐसा लगता है कि उनके सिर्फ पोते ही पोते होंगे खूब सारे, वो कभी पापा या कभी पति नहीं रहे होंगे, ठीक है ना। चलो बढ़िया।
बात समझ में आ रही तुम लोगों को, है ना। Could have lots and lots of grandchildren. As for my grandmother being young and pretty, the thought was almost revolting, है ना। एज फॉर my grandmother, जैसे कि अपनी ग्रैंड मदर के लिए ये सोचना कि वो कभी यंग रही होंगी, जवान रही होंगी और प्रेटी रही होंगी, ये जो थॉट है ये अपने आप में रिवोल्टिंग है। अब यहाँ पर इसका मतलब क्या है, the thought was almost revolting, ये आपसे क्वेश्चन में पूछा जा सकता है, है ना। तो इसका मतलब it was very hard to believe. क्या हार्ड टू बिलीव था कि उसकी दादी कभी सुंदर रही होंगी, कभी वो भी अच्छी जैसे नई नवेली लड़कियां दिखती हैं वैसी रही होंगी, क्योंकि वो पिछले 20 सालों से अपनी दादी को एक ही जैसा देख रहा है, वही झुर्रियां, वही शरीर ना, ऐसा लगता ही नहीं कि एक भी दिन वो बड़ी हो रही है, ठीक है ना, इसीलिए वो ऐसा बोल रहा है। The thought was almost revolting. She often told us of the games she used to play as a child. और ऑफन का मतलब क्या होता है, कभी कदार वो बताती थी, क्या बताती थी, told us of the games, जो गेम्स वो खेलती थी, she used to play as a child, जब वो बच्ची थी जब वो जो गेम खेलती थी वो बताया करती थी। That seemed quite absurd. Absurd का मतलब क्या होता है बेटा, एब्सर्ड का मतलब होता है अजीब, एब्सर्ड का मतलब होता है भद्दा, एब्सर्ड का मतलब होता है बिजार, इलॉजिकल। एक और शब्द लिख लेता हूं आपके लिए हिंदी में, अजीब, है ना। एक और जोड़ दूं मैं, भद्दा, है ना, अनयूजुअल, ठीक है ना, एब्सर्ड। तो क्या बात है कि she often told us the games she used to play as a child that seemed quite absurd. ये सोच करके काफी अजीब लगता था, ये सोच करके काफी मतलब इलॉजिकल सा लगता था यार कि ये दादी भी खेलती होंगी क्या। एग्जैक्टली बेटा इशिका, चलो एब्सर्ड एंड अनडिग्निफाइड, है ना, and undignified on her part and we treated it like the fables of the prophet she used to tell us. लेकिन फेबल्स का क्या मतलब है यहाँ पर? फेबल्स का मतलब होता है अ शॉर्ट स्टोरी, जो हम बच्चों को सुनाते हैं ना, दंत कथाएं। तो जब वो बोलती थी ना कि मैं छोटे में गेम्स खेला करती, तो बच्चा जो है ये जब ये बच्चे हुआ करते थे खुशवंत सिंह, तो ये, ये सोचते थे कि जो वो भगवान की नहीं कहानियां कथाएं बताती रहती, ये भी उनमें से एक कथा है कि वो बच्ची कभी छोटी थी और वो खेला करती थी, उनको ये भी एक काल्पनिक कथा लगती थी। मेरी बात समझ में आ रही है? चलो बढ़िया। That seemed quite absurd and undignified. चलो बात समझ में आ गई है। She used to tell us. She had always been short and fat and slightly bent. वो हमेशा से कैसी रही बेटा? शॉर्ट यानी कि छोटे कद की रही है, फैट यानी कि थोड़ा सा मोटी रही है, एंड स्लाइटली बेंट यानी कि थोड़ा सा झुकी हुई। हम लोगों ने देखा है बुजुर्ग लोग अक्सर झुके हुए होते हैं ना, लाठी के सहारे चलते हैं, झुक करके चलते हैं, तो जो बुजुर्ग होते हैं अक्सर झुके हुए पाए जाते हैं, इसीलिए है ना। Fables of the prophet she used to tell us. She had always been short and fat and slightly bent. Her face was a criss cross of wrinkles running from everywhere to everywhere, ठीक है ना। अब ये क्रिस क्रॉस का क्या मतलब है बेटा? A pattern of intersecting lines. जैसे कि तुम देखते हो ना बुजुर्गों के चेहरे पे एक ऐसे झुर्री गई, फिर एक ऐसे गई, तो ऐसे कई सारी झुर्रियां एक दूसरे को काट रही होती हैं। तो वही बोलने की कोशिश कर रहा है राइटर यहाँ पर। Her face was a criss cross of wrinkles, यानी कि उनका जो चेहरा था झुर्रियों के क्रिस क्रॉस, झुर्रियों के एक दूसरे के कट-, काटने से भरा पड़ा था, कटान बिंदुओं से भरा पड़ा था। Running from everywhere to everywhere, जो कहीं से भी शुरू हो रही थी कहीं पे भी खत्म हो रही थी, ठीक है। बात समझ में आ रही है? बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात। जिगजैग, एग्जैक्टली। बढ़ते हैं आगे।
No, we were certain she had always been as we had known her. नहीं, वो क्या बोल रहा है भाई, बोल रहा है नहीं, we were certain, हम एकदम सर्टेन यानी निश्चित थे, हमें इस बात पर संपूर्ण भरोसा था। She had always been as we had known her, वो हमेशा से ऐसी रही होंगी जैसा हम उन्हें आज जानते हैं। ओल्ड यानी कि बूढ़ी रही होंगी हमेशा से, सो टेरिबली ओल्ड, इतनी ज्यादा old that she could not have grown older. वो क्या बोल रहा है, नहीं ये सब बातें फालतू की हैं कि वो कभी बचपन में रही होंगी, उनकी कभी शादी हुई होगी। उसको ये लगता है कि ये दादी इतनी ज़्यादा बूढ़ी है ना कि वो कभी और बूढ़ी हो ही नहीं सकती। बोल रहा है ना कि नहीं ये सब झूठ बातें हैं, वो निश्चित तौर पर जैसी आज दिखती हैं वैसे ही हमेशा से रही होंगी, क्योंकि ये बोल भी रहा है old so terribly old that she could not have grown older, कि अब वो और ज़्यादा बूढ़ी भी नहीं हो सकती, इतनी ज़्यादा बूढ़ी हो चुकी हैं। आगे, and had stayed at the same age. एक मिनट बेटा, हेलो सर क्लास में हूँ अभी, बात करता हूँ आपसे। तुम्हारे भैया को याद करने वाले बहुत हैं, क्या किया जाए। <laughs> किसी का फ़ोन भी नहीं काट सकते वैसे, क्या पता किसी को कोई इमरजेंसी हो, इसीलिए फ़ोन हमेशा उठाते हैं हम, बस जान लेते हैं कि मसला क्या है। चलो आगे देखते हैं बेटा। And had stayed at the same age for twenty years. वो क्या बोल रहा है, वो दादी इतनी ज़्यादा बूढ़ी है कि वो और ज़्यादा बूढ़ी हो ही नहीं सकती हैं। And had stayed at the same age for twenty years, और वो पिछले बीस सालों से इतनी ही एज की हैं। मतलब अगर आज वो सौ साल की हैं तो ऐसा बोल रहा है कि पिछले बीस सालों से, पिछले बीस सालों से सौ साल की ही बनी हुई है ना, लगातार बूढ़ी हो ही नहीं रही, ठीक है ना। हाँ बिल्कुल सही बेटा सोनाली मौर्य, बिल्कुल सही। काजल, श्रुति झा, शाहीन जरीन, अनसुरा नायर, श्रुति, बड़े प्यारे प्यारे नाम है बेटा तुम लोगों के, अच्छे लगते हैं ऐसे, मतलब नए नए मॉडर्न नेम्स, प्यारे नाम है, बढ़िया नाम है। She could never have been pretty but she was always beautiful. ये बहुत ही प्यारी लाइन है बेटा, ये मैंने आपको शायद पिछली क्लास में पढ़ाई थी कि she has never been, she never have been pretty, वो कभी भी खूबसूरत नहीं थी, लेकिन, लेकिन but she was always beautiful, लेकिन वो हमेशा से कैसी थी, लेकिन वो हमेशा से कैसी थी, वो हमेशा से ब्यूटीफुल थी, यानी कि सुंदर थी। अब बेटा अंतर है, प्रेटी का मतलब होता है जो बाहरी आपकी चमड़ी है, चमड़ी गोरी है, हाँ, फेस कट अच्छा है, बाल वाल सही तरीके से सेट है, है ना, हाथ वाथ गोरे हैं, जो भी है, आप जो भी आप सुंदरता की आपकी परिभाषा हो, है ना। लेकिन एक होती है आंतरिक सुंदरता, जिसको यहाँ पर ब्यूटी से, ब्यूटी के माध्यम से बताया गया, ठीक है ना। हाँ exactly, she was beauty from, beautiful from inside soul, very good, hmm good good, बढ़ते हैं आगे, है ना। तो she could never have been pretty, but she was always beautiful. She hobbled around, she hobbled about the house in spotless white, with one hand resting on her waist, waist to balance her stoop and the other telling the beats of her rosary.
She hobbled about, hobbled का क्या मतलब बेटा? हॉबल्ड का मतलब होता है घर में ऐसे भटकना, इधर उधर जाना, है ना। हॉबल्ड का मतलब दिया भी होगा यहाँ पर मैंने आपको, hobbled walked in an absurd way, है ना, अजीब तरीके से चलती थी। अब बुजुर्ग है भाई तो थोड़ा सा कमर झुका करके चलेंगी, धीमे धीमे चलेंगे, ऐसे ऐसे करके चलेंगी, that's why it is hobbled. She hobbled about the house, वो घर में थोड़ा क्लमजिली चला करती थी, स्पॉटलेस, एक बिना दाग की व्हाइट साड़ी में, विद वन हैंड, जब वो उनका एक हाथ कहाँ होता था, उनके कमर पर होता था, है ना, to balance her stoop. Stoop का मतलब क्या है बच्चे? Stoop bent one's body forward, यानी कि अपने आप को पोस्चर सही रखने के लिए वो अपना एक हाथ रेस्ट पर रखती थी, अपनी कमर पर रखती थी, ताकि वो सही से चलती रहे, है ना। एग्जैक्टली। अर्पित पंडित जी, हाय गुरु जी, हेलो बेटा, ठीक है ना। Stoop and the other telling the beats of her rosary, और दूसरा हाथ उनका कहां पर रहता था? रोसरी क्या होती है बेटा? रोसरी देखो कहां दिया है, यहां पर दिया है, a string of beads for keeping count of number of the chants made for a religious player prayer. जैसे आप लोग देखते हो ना मन के होते हैं रुद्राक्ष के, हम लोग बोलते हैं ओम नमः शिवाय, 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 ओम नमः शिवाय। तो ऐसे 108 मनकों की एक माला होती है, रुद्राक्षी माला, कुछ मनके होते हैं, है ना, वही माला उनके हाथ में रहती थी, एक हाथ कमर पर और एक हाथ माला पर हमेशा उनका चलता रहता था। बात समझ में आ रही है? समझ में आ रही है, वेरी गुड। तिलक मीना कह रहे हैं वाह सर मौज कर दी, आज तो हम थोड़ा डल होकर के पढ़ा रहे हैं, फिर भी तुम कह रहे हो मौज कर दी। सर आप CUET का क्लास अब कब से शुरू करोगे? शबनम मंडल, बेटा शुरू होगी बेटा। तो balance body part of walk perfectly, बिल्कुल बेटा सोनाली, क्या बात है, मतलब बच्चे अच्छे हो। आगे, हर सिल्वर लॉक्स, लॉक्स का मतलब क्या होता है बेटा? लॉक्स का मतलब होता है बाल, है ना, जो आपके बाल होते हैं ना, her silver locks, silver locks का मतलब क्या है? उनके चांदी के बाल नहीं, उनके सफेद बाल, चांदी सफेद होती है ना बेटा। तो her silver locks were scattered, scattered का मतलब बिखरे होते थे, अनटाइडली, है ना, बिल्कुल ढीले पड़े हुए थे, ओवर हर पेल, है ना, पकर्ड फेस, है ना, पेल यानी कि जो थोड़ा सा पीला हुआ है, है ना, थोड़ा सा जानते हो ना बुढ़ापे में शरीर कमजोर होता है तो शरीर थोड़ा सा पीला पड़ जाता है, तो हर पेल एंड पकड़ यानी कि फेस कवर्ड इनटू रिंकल्स, पकड़ का मतलब हो जाता है उनका जो चेहरा था वो पकड़ था, यानी कि चेहरा रिंकल से भरा पड़ा था। And her lips constantly moving moved in inaudible prayers, और उनके जो होंठ थे लगातार चलते रहते थे क्योंकि वो प्रेयर्स किया करती थी, है ना, वो लगातार मंत्र उच्चारण करती रहती थी। संजू देवी गुड इवनिंग बेटा, ठीक है ना, वो लगातार क्या करती रहती थी, मंत्र उच्चारण किया करती थी। बिल्कुल सही बता रहे हो आप लोग बच्चा लोगों। वर्चस श्रीवास्तव, काजल, सोनाली, राजेश, बस ओनर, चलो बढ़िया, बस ओनर ये भी बढ़िया नाम है ना, सुमनिया, <laughs> क्या क्या नाम है यार तुम लोगों के। आगे देखते हैं बेटा, कुछ ना समझ में आए तो पूछ लेना। हाँ सब्सक्राइब जरूर कर लें बेटा, क्योंकि यहाँ पर आपको लगातार क्लासेस मिलने वाली हैं, क्लास इलेवेंथ के लिए, फिर क्लास ट्वेल्थ के लिए, और CUET की तैयारी भी आपको यहाँ पर करवाई जाएगी, वो भी बहुत अच्छे लेवल पर करवाई जाएगी कि आपके अच्छे से अच्छे मार्क्स आ सकें, है ना। देखो कल एक बच्ची आई भी थी जो बता रही थी कि सर आपने जो पढ़ाया था वही आया, हालांकि मेहनत उसकी थी लेकिन मार्गदर्शन मेरा था। तो लाइक ज़रूर करें और शेयर करना कतई ना भूलें अपने दोस्तों को अगर आप करना चाहते हैं। आगे देखते हैं, चलो। ये she was beautiful, हाँ वो खूबसूरत तो थी, वो आंतरिक रूप से बहुत खूबसूरत थी। क्यों बेटा? She was like the winter landscape in the mountains. वो कैसी थी? वो जैसे कि विंटर लैंडस्केप, जैसे कि नहीं खूब सारी बर्फ भरी हो, बिल्कुल शांत, है ना, जैसे तुमने एक ऐसा माहौल देखा होगा जहां पर खूब ठंडी हो, है ना, एकदम पर्वतों पर बर्फ जमी हुई है, खूब ठंडी हो रखी है, लोग मूवमेंट नहीं करते हैं, लोग अपने घरों में रहते हैं, ज़्यादा मूवमेंट नहीं करते हैं, उसी के लिए बोला जा रहा है like the winter landscape in the mountains, an expanse of pure white serenity, है ना, an expanse of pure white serenity. चलो, an expanse of pure white serenity का मतलब क्या बेटा? काम, रिलैक्स्ड एंड पीसफुल। वो कैसी थी? वो बिल्कुल शांत थी, वो बिल्कुल रिलैक्स्ड थी, है ना, बिल्कुल किसी चीज़ की चिंता नहीं और पीसफुल थी, ठीक है ना, बिल्कुल उनके मन में शांत चित्त भाव रहते थे। तो she was beautiful, yes वो सुंदर तो थी। अब बता रहा है आगे राइटर कि भाई सुंदर क्यों थी, ऐसा बोल क्यों रहा है वो। She was like the winter landscape in the mountains, वो बिल्कुल विंटर लैंडस्केप की तरीके थी माउंटेन्स में। An expanse of pure white serenity, है ना, breathing peace and contentment. Contentment का मतलब क्या होता है बेटा? कंटेंटमेंट का मतलब होता है state of happiness and satisfaction. Basically contentment को बोलते हैं अ स्टेट ऑफ सेटिस्फेक्शन, पर ठीक है हैप्पीनेस भी जोड़ सकते हो। My grandmother and I were good friends. देखो ये क्वेश्चन तुमसे पूछा जाएगा कि क्या रिलेशन था, जो एमसीक्यूज वाले क्वेश्चन होते हैं उसमें क्वेश्चन आ सकता है कि क्या रिलेशन था दोनों का। तो दे वर गुड फ्रेंड्स, यहाँ पर देखो लिखा हुआ है साफ शब्दों में। My parents left me with her, मेरे जो माँ बाप थे, मेरे जो अभिभावक थे, उन्होंने कहाँ छोड़ दिया? लेफ्ट मी विद हर, उनके पास छोड़ दिया था। When they went to live in the city, जब वो शहर में रहने के लिए चले गए थे। And we were constantly together, लेकिन मैं और दादी लगातार साथ थे। She used to wake me up in the morning, वो मुझे सुबह उठाया करती थी। आप सभी को पता होगा जब आप यूज करते हो ना यूज्ड टू, तो यूज्ड टू का मतलब होता है कोई ऐसी आदत जो आप कब करा करते थे बेटा, पास्ट में किया करते थे। अब जैसे कि आज मैं बोलूं कि मैं रोज रनिंग पर जाता हूं, तो I run daily, I run daily, है ना, या फिर I go for a run daily, I run daily हो गया। अब अगर मैं बोलूं मैं रोज, अ, दौड़ने जाया करता था, तो I used to run daily, है ना, क्योंकि ये मेरी आदत थी लेकिन भूतकाल में थी, पास्ट में थी, अब नहीं है, है ना। लेकिन अगर अभी भी मैं दौड़ रहा हूं तो मैं क्या बोलूंगा, आई रन डेली। प्रेजेंट और पास्ट का खेल है, आप लोग समझते होंगे, नहीं समझते होंगे तो एक टेंस की क्लास लेंगे तब समझ जाओगे, ठीक है। She used to wake me up in the morning, वो मुझे सुबह उठाया करती थी। Get me ready for school, मुझे तैयार किया करती थी स्कूल के लिए। She said her morning prayer in a monotonous sing song, है ना, वो क्या करती थी बेटा, अपने मोनोटोनस यानी कि रोज का वही जो नीरस, नीरस नहीं होता, रोज मान लो आपके अड़ोस पड़ोस में कोई मंदिर है, वही गाना, ओम जय जगदीश हरे स्वामी जय जगदीश हरे। तो बेटा एक महीना दो महीना तो अच्छा लगेगा, लेकिन जब एक ही आदमी रोज वही गाना गा रहा है तो धुन भी नहीं चेंज हो रही, तो <clears throat> monotonous हो जाता है वो, ठीक है ना, बिल्कुल। Kajal is saying living with grandparents is the best thing ever. चलो बेटा होता होगा, <clears throat> मैंने अपने ग्रैंड, ग्रैंड पेरेंट्स को देखा नहीं, <clears throat> so I don't know that. Good evening बेटा अमन।
अच्छा बेटा, बहुत बढ़िया अमन बेटा, पूरा पढ़ाया आपने। Bhakti songs, Shruti Jha, I use student daily, very good बेटा। शाहीन जरीन, और कोई कुछ बोलना चाहेगा? कोई बात नहीं, लाइट चली गई तो क्या हुआ, <laughs> तुम हो तो घर के दीपक। आगे देखते हैं बेटा। हाँ, She used to wake me up in the morning and get me ready for school. वो मुझे रोज सुबह उठाती थी और स्कूल के लिए रेडी करती थी। She said, she said her mother prayer, है ना, her morning prayer in a monotonous sing song while bathed and dressed me in the hope that I would listen and get to know it by heart. वो क्या करती थी, वो रोज वही अपनी प्रेयर्स इसलिए करती थी मोनोटोनस वे में ताकि वो चाहती थी कि ये जो राइटर है वो सुनते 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 बाय हार्ट कर ले, यानी कि याद कर ले, ठीक है ना। अमन बेटा कह रहा है कि सर आप बहुत अच्छा पढ़ाते हैं। बेटा धन्यवाद, लेकिन आज थोड़ा सा डाउन है मेरा मामला, तुम देख रहे हो मेरी एनर्जी थोड़ी सी लो है, लेकिन तुम्हें अच्छा लग रहा है तो इसके लिए thank you बेटा, अच्छी बात है। आगे देखते हैं बेटा, dressed me in the hope that I would listen and get to know it by heart, ठीक है ना। I listen because I loved her voice but never bother to learn it. मैं रोज इसलिए सुनता था because मैं उनकी आवाज पसंद करता था। I loved her voice, उनकी आवाज अच्छी थी, but I never bothered to learn it, लेकिन मैंने कभी भी याद व्याद करने को नहीं सोचा कि मैं याद करूंगा वो प्रेयर, ठीक है ना। अच्छा अच्छा अच्छा, Shruti Jha, that's why you are, हाँ हाँ बिल्कुल जानते हैं बेटा, Kashish Jha is one of the bright students I have, अच्छी बच्ची है वो भी, हाँ जानते हैं बेटा, श्रुति झा जानते हैं। एनडीए अड्डा पर पढ़ाए जाते थे ना जब, तो वो बच्चा पढ़ता था हमसे, मतलब तुम्हारी सिस्टर पढ़ती थी हमसे। बढ़िया है बेटा, आप भी पढ़ाई करो, मेहनत कर रहे हो। वो जिस दिन आपने लिखा था ना आदित्यम शरणम गच्छामि कैपिटल लेटर्स में, मुझे तभी लगा था या तो वो है या तो उसका कोई भाई बहन है, तो उसी दिन मुझे आइडिया लग गया था। अच्छी बात है। ही लव्ड हर वॉइस, बिल्कुल बेटा। सोनाली, ईसा तबस्सुम, हेलो बेटा। चलो आगे बढ़ते हैं। I, I listen because I loved her voice but never bother to learn it, है ना। लेकिन मैंने कभी याद याद करने के चक्कर में नहीं रहा, ठीक है ना। जितना पढ़ा दिया पढ़ लिया, मतलब जितना वो गाती थी उतना सुन लेते थे बस, याद याद करने के लिए नहीं रहते थे। आगे बढ़ो भाई। Then she would fetch me wooden slate, और फिर वो क्या लाती थी, फेच का मतलब होता है किसी चीज को लाना, है ना। फेच माई वुडन स्लेट, पहले के समय बेटा पेन कॉपी थे नहीं, स्लेट होती थी, है ना, जिसको हम प्ले, स्लेट नहीं होती जिसमें हम लोग चौक से लिखते थे। ओके बेटा विकास, न्यू स्टूडेंट, आपका स्वागत है। और प्रियांशी मिश्रा बेटा आपका भी स्वागत है। जो भी नए स्टूडेंट हैं सभी का बहुत बहुत स्वागत है क्लास में। आप खुद भी आए, अपने दोस्तों को भी लेकर के आए। और कौन है भाई? प्रीतो यादव, हाँ बेटा सुनाओ बेटा, क्या कह रहे हो? हाँ हाँ ठीक है ठीक है, अब कितनी बार बताओगे I am new student. Kajal is saying sorry sir for hurting you. तुमने कब हर्ट कर दिया यार हमको? <laughs> तुमने कब हर्ट कर दिया हमको? हाँ प्लेन बैक, हाँ बिल्कुल, I am old student, बढ़िया बढ़िया।
मैं क्लास ट्वेल्थ की हूँ, प्रीति बेटा कह रही है ट्वेल्थ क्लास की ऑनलाइन क्लास कहाँ होती है? अच्छा ये पूछ रहा बेटा, जहाँ पर आप देख रहे हो ना, बस इसी चैनल पर क्लास ट्वेल्थ की रोज क्लासेस चलती हैं। रोज नहीं बेटा, एम डब्ल्यू एफ पर चलती है, मंडे, वेडनेसडे और फ्राइडे क्लास ट्वेल्थ की क्लासेस होती हैं। और बाकी फिर क्या बचा, टी टी एस, इन दिनों बेटा क्लास इलेवेंथ की क्लासेस होती हैं, ठीक है ना। तो अगर आप अभी नए स्टूडेंट हो तो आप प्लेलिस्ट में जाकर के देखो क्लास ट्वेल्व की, तो क्लास ट्वेल्व की आपको क्लासेस मिलेंगी और वहाँ से आप अपनी पढ़ाई को आज से ही, अभी से ही शुरू कर सकते हैं, ठीक है बेटा प्रीतो। और कोई समस्या है तो हमें बता देंगे, मैं बता दूंगा आपको, ठीक है ना। प्रियांशी भी कह रही है मैं भी क्लास ट्वेल्थ की हूँ। अच्छा, as I said the living with grandparents. अच्छा अच्छा काजल, अच्छा अरे नहीं काजल ठीक है यार, इतना नहीं तुम्हारे भैया इमोशनल है <laughs> लेकिन ठीक है तुम्हारे इंटेंशंस अच्छे हैं बेटा, कीप इट अप, भगवान तुम्हारा भला करे। Then she would fetch my wooden slate, है ना, which she had already washed and plastered with yellow chalk, है ना। फिर वो क्या करती थी, उसको रोज येलो चॉक से क्या करती थी, घिस देती थी, प्लास्टर सा कर देती थी, ताकि क्या हो जाता था भाई, इसमें चलने में स्मूथ हो जाए। इंग्लिश की क्लास कब कब होती है बेटा? इंग्लिश की क्लास रोज आठ बजे रात को ही होती है, है ना। रोज कितने बजे? आठ बजे होती है। और बस वही है, तीन दिन किसकी होती है? तीन दिन कक्षा ग्यारह पढ़ाते हैं, तीन दिन कक्षा बारह पढ़ाते हैं, कक्षा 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 class eleventh and class twelfth, ठीक है। बात समझ में आ गई, बढ़ते हैं आगे। She had already was, ये बता दिया गया है। फिर आगे a tiny earthen ink pot and a red pen. और फिर क्या करती थी बेटा, क्या क्या लाती थी बेटा? A tiny earthen ink pot, एक इंक पॉट लेकर के आती थी, अ रेड पेन, एक लाल pen, tie them all in a bundle and hand it to me. और ये सब बांध देती थी एक बंडल में और मुझे पकड़ा देती थी, चलो अब स्कूल चलो। आफ्टर अ ब्रेकफास्ट, ब्रेकफास्ट के बाद ऑफ थिक स्टेल चपाती, यानी कि थिक यानी पतली, थोड़ी सी थिक यानी थोड़ी मोटी सी, और स्लेट, स्टेल का मतलब क्या होता है? स्टेल का मतलब होता है बासी, चपाती यानी रोटियां, with a little butter and sugar, वो उसमें बटर लगाती थी और शुगर लगाती थी, चीनी, स्प्रेड ऑन इट, वो ये सब लगाती थी। और फिर वी वेंट टू स्कूल, फिर हम स्कूल जाते थे। अभी मुझे एक चीज़ सिखाने का मन कर रहा है कि भाई ब्रेकफास्ट, जिसको आप लोग नाश्ता बोलते हो, ब्रेकफास्ट जिसको आप लोग क्या बोलते हो बेटा, जिसको आप लोग नाश्ता बोलते हो, आखिरकार ब्रेकफास्ट का नाम ब्रेकफास्ट है क्यों? ब्रेक का मतलब क्या होता है? ब्रेक का मतलब होता है किसी चीज को तोड़ना। फास्ट का मतलब क्या होता है? फास्ट का मतलब होता है बेटा व्रत। बोलती नहीं है लड़कियां, आज मेरा सोलह सोमवारी व्रत है, आज मेरा शनिवार का व्रत है, जो भी है। और ब्रेक का मतलब तोड़ना। तो अल्टीमेटली इसका मतलब क्या हुआ? व्रत तोड़ना। अल्टी हमारे यहाँ माना यह जाता है कि अगर आठ घंटे तक आपने खाना नहीं खाया है तो आप व्रत में हो, ठीक है ना। ये जो वेस्टर्न वाले होते हैं, निहाल चौधरी, अच्छा बेटा चांदनी, हम्म ठीक है, तो ये बात समझ में आ गई।
योगिता बेटा हेलो। हाँ हाँ आर्ट्स की होती है बेटा प्रीतो। चलो ठीक है ना। तो व्रत तोड़ना, हाँ ये जो वेस्टर्न मैथोलॉजीज है ना, वहाँ पर ये माना जाता है कि भैया आठ घंटे तक अगर आपने खाना नहीं खाया तो आपने व्रत किया। दिन में तीन बार आठ घंटे का, तीन घंटों में, अरे यार तीन बार में आठ घंटे डिवाइड कर सकते हो ना, आठ तीन चौबीस, चौबीस घंटे हो गए। तो अगर आठ घंटे तक आपने नहीं खाया, अब आप ये सोचो अगर आप रात में दस बजे भी सोते हो तो आप सुबह छः बजे से पहले तो उठते नहीं हो, है ना। तो इस हिसाब से भी अगर आप देखोगे क्या, तो आप आठ घंटे से ज़्यादा बाद ही खाना खाते हो। ऐसा तो होता नहीं कि उठते उठते ही खा लेते हो, उठते के एक दो घंटे बाद ही खाना खाते हो, इसीलिए इसको ब्रेकफास्ट बोला जाता है, ठीक है ना। आगे आ जाओ। हाँ, she carried several, several stale chapatis with her for the village dogs, और वो कुछ बासी रोटियां रख लेती थी जो गांव के कुत्ते होते थे उनके लिए। My grandmother always went to school with me, मेरी जो ग्रैंड मदर थी, जो मेरी दादी थी, वो हमेशा मेरे साथ स्कूल जाती थी। Because the school was attached to the temple, क्योंकि मेरा जो स्कूल था वो एक मंदिर से अटैच्ड था, मंदिर से लगा हुआ था। The priest taught us the alphabet and the morning prayer, जो वहाँ के प्रीस्ट थे, जो वहाँ के कौन थे बेटा, प्रीस्ट, जो वहाँ के महंत थे, जो वहाँ के पुजारी थे, वो हमें क्या बताते थे, क्या सिखाते थे, टॉट अस द अल्फाबेट, वो हमें वर्णमाला सिखाते थे, एंड मॉर्निंग प्रेयर, और हमें सुबह की प्रेयर भी सिखाते थे, है ना। जो सुबह की वंदना होती है ना, इतनी शक्ति हमें देना दाता, मन का विश्वास कमजोर होना, हम चले नेक रास्ते पे हमसे भूल कर भी कोई भूल हो ना, ऐसी करके नहीं हम लोग के स्कूल में चलती थी, मेरे यहाँ तो यही होती थी। तो वैसी वो प्रेयर सिखाते थे। उसके बाद देखते हैं, While the children sat in rows on either side of the veranda singing the alphabets or the prayer of prayer in a chorus, my grandmother sat inside reading the scriptures. वरांदा क्या होता है? वही वरामदा, वरांदा बोले तो वरामदा है ना, वही जो आंगन वाला एरिया होता है। जब सभी बच्चे वरामदे में बैठ करके अल्फाबेट पढ़ते थे और क्या करते थे बेटा, सभी लोग कोरस मतलब क्या होता है, कोरस का मतलब जब एक साथ, अगर हमने बोला ए फॉर एप्पल तो पूरे बच्चे कैसे बोलते हैं ए फॉर एप्पल। छोटे बच्चों को कैसे सिखाया जाता है ना, एक हम इधर से बोलते हैं फिर सारे बच्चे मिल करके सामने से बोलते हैं, उसी तरीके से, ठीक है ना। My grandmother sat inside reading the scriptures, और जो मेरी ग्रैंड मदर थी, जो मेरी दादी थी, वो अंदर बैठ जाती थी रीडिंग द स्क्रिप्चर्स। स्क्रिप्चर्स क्या होते हैं बेटा, जो शास्त्र होते हैं, जो धार्मिक ग्रंथ होते हैं, उनको अंदर बैठ करके पढ़ा करती थी। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? बहुत अच्छी बात है, थैंक यू यार बच्चा लोगों। चिन्नो मुन्नो, राजकुमार दुबे हेलो बेटा। Saurabh Sharma sir you are also a best singer, thank you यार। ठीक ठाक गा लेते हैं, बेस्ट वेस्ट तो <laughs> नहीं गाते हैं, ये तो झूठ है, पर ठीक है थोड़ा अच्छा ठीक ठाक गा लेते हैं, मतलब ये तो है। When we had both finished, जब when we both had finished मतलब कि जब मेरी पढ़ाई खत्म हो जाती थी और उनका अपना वो पढ़ने का सीन खत्म हो जाता था, जो ग्रंथ व्रंथ पढ़ती थी, फिर क्या होता था, वी वुड वॉक बैक, हम लोग पैदल चल के घर वापस जाते थे, walk back together.
This time the village dogs would meet us at the temple door. उस समय क्या होता था, जो कुत्ते होते थे ना वो हमें मंदिर के दरवाजे पर मिलते थे। They followed us to our home, और हमारे घर तक हमारा पीछा करते थे। Growling and fighting with each other for the chapatis we throw to them. क्या करते थे, ग्राउलिंग का मतलब गुस्साते हुए आते थे और फाइटिंग यानी गुस्सा करते। ग्राउलिंग का मतलब हाउ हाउ, वो जो कुत्ते नहीं एक दूसरे को भौंकते उसे बोलते हैं ग्राउल करना, है ना। और एक दूसरे से लड़ते झगड़ते आते थे, क्योंकि दादी क्या करती थी, रोटी फेंकती रहती थी, रोटी के टुकड़े, और कुत्ते खाया करते थे थोड़े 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 करके, ठीक है। आगे देखते हैं। When my parents were comfortably settled in the city they sent for us. जब मेरे पेरेंट्स, जब मेरे घर वाले, जो मेरे मम्मी पापा थे, वो जब कंफर्टेबली सेटल हो गए कहाँ पर, सिटी में, तब वो हमको भी ले गए। That was the turning point in our friendship. वही पॉइंट था जो हमारी, मेरी और दादी के बीच में क्या बना, फ्रेंडशिप, हमारी फ्रेंडशिप का एक टर्निंग पॉइंट बना। तो आपसे पूछा जाएगा कि टर्निंग पॉइंट कब आया, तो आपको बताना पड़ेगा जब उनके माता पिता ने कहाँ बुला लिया था, जब उनके माता पिता ने उनको बुला लिया था सिटी में रहने के लिए, ठीक है ना। बहुत अच्छी बात है बेटा, तुम अगर भगवत गीता पढ़ते हो तो बहुत अच्छी बात है। नैनम छिंजंति न शस्त्राणि नैनम दहति न पावका, ये वाला याद है? नैनम मतलब कि आत्मा को ना तो काटा जा सकता है, ना तो पानी उसे भिगा सकता है, ना तो आग उसे जला सकती है। आत्मा, आत्मा के लिए बड़ी बढ़िया बढ़िया चीजें लिख रखी है ना भगवत गीता में। आगे आ जाओ। Although we shared the same room, हालांकि हम लोग सेम रूम में रहते थे, although we shared the same, same room, बेटा ये सिटी की बात हो रही है, अभी तक बच्चा गांव में था तो दादी उसको स्कूल छोड़ने आती थी, सुबह तैयार करती थी। अब क्या है, वो लोग शहर में आ गए, तो अब वो लोग एक कमरे में तो रहते हैं। Although we share the same room, my grandmother no longer came to school with me. लेकिन अब मेरी जो दादी थी वो मेरे स्कूल नहीं जा सकती थी, मेरे स्कूल नहीं आती थी। क्यों नहीं आती थी, कोई रीजन तो होगा, वो अभी हम लोगों को पता चल जाएगा। I used to go to an English medium school in a motor bus. क्योंकि मैं स्कूल जाता था, एक इंग्लिश मीडियम स्कूल जाता था, मोटर बस यानी कि बस में बैठ करके। अब दादी तो चलेंगे नहीं कि भैया बस में हम ही बैठ के चल रहे हैं। आगे, there were no dogs in the streets and अब वहां पर गलियों में कोई कुत्ते भी नहीं होते थे। And she took to feeding sparrows in the country yard of our city house. लेकिन दादी, दादी अच्छी लोग होती हैं, अगर उनको कुत्ते नहीं मिलेंगे तो चिड़ियों का भला करेंगे, चिड़िया नहीं मिलेंगे तो कबूतर का भला करेंगे, उनको कुल मिलाकर के किसी का भला करना है, ठीक है। तो भैया यहाँ पर कुत्ते तो है नहीं, ये भी जो बच्चा है अब जो ऑथर है वो भी स्कूल चला जाता है बस से, तो अब दादी अकेली, दादी क्या करती है अभी पता चलेगा। अभी दादी क्या करती है बेटा, फीड करती है। फीड का मतलब उनका भरण पोषण करती है, उनको खाना खिलाती है। इनको बेटा स्पैरोज को, गौरैया चिड़ैया को हम लोग क्या बोलते हैं, स्पैरो बोलते हैं, जो चूचू चूचू करके आती है ना, इन द कंट्री यार्ड है ना, जो बरामदा था घर में, वहां पर जाकर के कुछ डाला करती थी। क्या डालती थी बेटा, उनको फीड करती थी। क्या खिलाती थी, ब्रेड के टुकड़े। As the years rolled by, जैसे जैसे साल बढ़ते गए, जैसे जैसे समय बढ़ता गया, we saw less of each other, हम लोग एक दूसरे से कम मिलने लगे। We saw less of each other का मतलब होता है बेटा कि हम लोग अब एक दूसरे से कम बात करते थे, ज्यादा इंटरेक्शन नहीं होता था, इसी को हम बोलते हैं we saw less of each other. मेरी बात समझ में आ रही है? बढ़िया।
चलो आगे देखें। For some time she continue to wake me up and get me ready for school. कुछ समय तक she continued, उन्होंने जारी रखा, क्या जारी रखा? वेक मी अप, मुझे सुबह उठाना, and get me ready for the school, और मुझे स्कूल के लिए रेडी करना। When I came back she would ask me what the teacher had taught me. और जब मैं घर वापस आता था, I came back, तो क्या पूछती थी कि भैया मास्टर साहब ने तुमको क्या पढ़ाया। I would tell her, मैं उन्हें बताया करता था, इंग्लिश, इंग्लिश पढ़ाई है ना, इंग्लिश वर्ड्स पढ़ाए, little things of western science, science के बारे में चीज़ें पढ़ाई, and the law of gravity, गुरुत्व के नियम के बारे में पढ़ाया, आर्किमिडीज के प्रिंसिपल के बारे में बताया, and the world being rounded etcetera. बहुत इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट क्या है? अरे वाह यार बहुत अच्छा। <laughs> Amar Kumar Singh, Aman Kumar Singh is saying love you sir, आप अब आपसे इंग्लिश पढ़ूंगा। बढ़िया है बेटा, पढ़ाई लिखाई करो, अपने जीवन को सफल बनाओ। अल्टीमेटली हम सभी का वही गोल है, है ना, अपने जीवन में पराकाष्ठा को प्राप्त करना, अपने जीवन में एक अच्छे इंसान बन करके उभर करके आना दुनिया के सामने, अपना और समाज का भला कर पाना। बढ़िया है बेटा। चलो तो as the years rolled by, अब मैं इसके बारे में बताता हूँ, ये वाला इंपॉर्टेंट है क्योंकि आ, हमारे, मेरे और दादी के बीच में टर्निंग पॉइंट कैसे आया। मेरे और दादी के बीच में टर्निंग पॉइंट तब आया जब मेरे मम्मी पापा ने, जब मेरे पेरेंट्स ने हम दोनों को कहाँ बुला लिया, वहीं पर बुला लिया शहर में। अब वहाँ पर हम लोग रहते तो सेम रूम में थे, लेकिन दादी अब मेरे साथ स्कूल नहीं जा पाती थी। क्यों? क्योंकि मैं एक सिटी स्कूल में जाता था, एक इंग्लिश मीडियम स्कूल में जाता था और बस से जाता था। अब यहाँ पर स्ट्रीट जो गलियां थी वहाँ पर कुत्ते भी नहीं थे, तो दादी को फीड करने को भी नहीं मिलते थे। तो अब क्या करती थी दादी, आंगन में जाकर के, कंट्री यार्ड में जाकर के क्या करती थी, बैठ जाती थी और वहाँ पर रोटी के टुकड़े डाल करके क्या करती थी बेटा, ब्रेड्स के टुकड़े डाल करके स्पैरोज, गौरैया चिड़िया को खिलाया करती थी। हालांकि कुछ समय तक उन्होंने मुझे सुबह जगाना, मुझे तैयार करना जारी रखा। और जब मैं स्कूल से वापस आता तो मुझसे पूछती भी थी कि स्कूल में क्या पढ़ाया गया, तो मैं बताता था कि आज विज्ञान पढ़ाया गया, विज्ञान में पढ़ाया गया दुनिया गोल है, आर्किमिडीज के सिद्धांत पढ़ाए गए, है ना। और मैं बताता था कि इंग्लिश के कुछ वर्ड्स पढ़ाए गए, और मैं बताता था कि गुरुत्व के सिद्धांत यानी कि ग्रेविटी के रोल बताए गए। चलो बहुत बढ़िया, हम्म, गुड यार सोनाली, तुम तो मतलब पढ़े हुए हो पूरा, है ना, बढ़िया तरीके से तुम्हारे आंसर आते हैं, अच्छा लगता है। सर कल क्लास ट्वेल्थ की क्लास होगी? नहीं बेटा कल संडे है ना। <laughs> संडे तुमको दिया गया है ताकि तुम अपने जीवन में उन चीज़ों को भी कर सको जो इंपॉर्टेंट है, अपने रिश्तों को अपने करीब ला सको, मम्मी पापा से बात कर सको, भाई बहनों से बात कर सको, दोस्तों के साथ जा सको, है ना, खेलने कूदने, मूवी वूवी देखने, जो भी तुम्हें सही लगता हो। बहुत अच्छे बेटा अमन बेटा, बहुत अच्छे। ट्यूशन व्यूशन पढ़ाना चाहिए, है ना, उससे अपनी भी हो जाती है थोड़ी तैयारी। आगे बढ़ते हैं बेटा। This made her unhappy. क्या भैया अनहैप्पी क्या बना दिया, पता चलेगा। She could not help me with my lessons. अब वो मुझे मेरे लेसन्स के साथ हेल्प नहीं कर पाती थी, यानी कि जो भी चीज़ मुझे पढ़ाई जाती थी वो नहीं पढ़ा पाती थी। वहां पर क्या था कि भैया प्रीस्ट था, महंत थे जो पढ़ाते, तो दादी को भी आता था क्योंकि दादी वो किताबें पढ़ी हुई होती थी, है ना।
चलो आगे, she did not believe in the things they taught at the English school and was distressed that there was no teaching about God and the scriptures. अच्छा, अब समस्या क्या है दादी की? दादी को ये समस्या है कि एक तो यहाँ के स्कूल में भगवान के बारे में कुछ नहीं पढ़ा रहे हैं, केवल साइंसेस के बारे में पढ़ाते रहते हैं, ये दादी को दिक्कत थी, है ना। That they taught at the English school, कि भैया एक तो इंग्लिश स्कूल पढ़ रहा है तो अपनी संस्कृति से हो सकता है दूर चला जाए, है ना, अपने भारत, अपने कल्चरल ग्रेविटी को ना समझ पाए, इसलिए उनको थोड़ा दुख रहता है, इसलिए डिस्ट्रेस रहती थी, यानी कि थोड़ा सा डिस्टर्ब रहती थी, परेशान रहती थी। आगे देखते हैं बेटा, और उनका क्या था, वन डे, एक दिन, आई अनाउंस्ड, मैंने बताया that we were being given music lessons, कि हमें क्या दिया जा रहा है, हमें क्या पढ़ाया जा रहा है, हमें म्यूजिक लेसन्स दिए जा रहे हैं, हमें यानी कि संगीत का ज्ञान दिया जा रहा है, हमें संगीत सिखाया जा रहा है, है ना, गाना बजाना सिखाया जा रहा है। तब तो बेटा बवाल ही मच गया, दादी ने कुछ बोला नहीं। दादी लोग जो बड़े लोग होते हैं ना, वो अक्सर अपनी शांति से बवाल करते हैं, वो बोल करके बवाल नहीं करते, वो चुप हो जाते हैं और बस फिर तो कांड होगा और क्या। चलो, शी वॉज वेरी डिस्टर्ब्ड, वो बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब थी, बहुत ज़्यादा परेशान थी। किस बात से? क्योंकि मैं म्यूजिक लाइसेंस ले रहा था और उन्होंने क्या बोला, टू हर म्यूजिक, उनके लिए म्यूजिक क्या था, हेड ल्यूड एसोसिएशंस, है ना, यानी कि अच्छी चीज़ नहीं होती है। It was the monopoly of harlots, harlots and beggars and not meant for gentle folk. Monopoly का मतलब होता है ये सिर्फ उन लोगों के लिए होते हैं जो क्या होती हैं, हार्लट्स। हार्लट्स का मतलब होता है बेटा जो वैश्याएं होती हैं, जो प्रोस्टिट्यूट्स होते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है जो प्रोस्टिट्यूट्स होती हैं और जो गरीब लोग होते हैं, जो भिखारी होते हैं, गाना बजाना उनके लिए होता है, not meant for gentle folk, जो सज्जन व्यक्ति होते हैं उनके लिए गाना बजाना नहीं होता है, ऐसा बताया जा रहा है, ठीक है ना। हालांकि मैं इसके ऊपर अभी कुछ बोलूंगा। She said nothing but her silent mean meant disapproval, उन्होंने कुछ कहा नहीं, लेकिन उनकी जो चुप्पी थी उसका मतलब यही था कि वो नहीं चाहती थी कि मैं क्या लेसन्स लूं, मैं म्यूजिक के लेसन्स लूं। She rarely talked to me after that, और फिर उसके बाद तो मुझसे रेयरली बात करती थी, यदा कदा बात करती थी, इतना ज्यादा गुस्सा हो गई थी। अब देखो राम राम बेटा राम स्वरूप, अब देखो अगर मैं बोलना चाहूंगा कि ये जो दादी है, हमको क्या बताया गया, हमको बताया गया दादी क्या पढ़ती थी बेटा, दादी पढ़ा करती थी स्क्रिप्चर्स, दादी पढ़ा करती थी स्क्रिप्चर्स यानी कि धर्म ग्रंथ पढ़ा करती थी। अगर दादी धर्म ग्रंथ पढ़ा करती थी तो दादी ने एक देवता का नाम, एक भगवान का नाम जरूर सुना होगा जिनका नाम था शिव, है ना। और हम सभी जानते हैं कि शिव जी क्या करते हैं, शिव जी तांडव करते हैं। और हम सभी जानते हैं कि जितना भी संगीत की उत्पत्ति है, जो संगीत के सात स्वर हैं, सारे गामा मा जो भी है ना, संगीत के जो सातों स्वर हैं वो कहां से आए बेटा, वो शिवजी ने दिए। तो जब हमको ये बात पता है कि दादी स्क्रिप्चर्स पढ़ती थी, दादी शिवजी के बारे में जरूर जानती होंगी, तो ऐसा कैसे था कि दादी म्यूजिक से, संगीत से इससे घृणा क्यों करती थी, मुझे ये नहीं समझ में आया। पता है, मैं अगर राइटर आज होते तो मैं उनसे पूछता जरूर कि यार ये ऐसा कैसे संभव है। आपने एक तरफ बताया कि आपके दिमाग में क्वेश्चन डाल रहा हूं, आप लोग भी सोचना, मेरे दिमाग में इसको पढ़ते समय आया था कि ये जो दादी थी स्क्रिप्चर्स पढ़ा करती थी, ये शिवजी के बारे में जरूर उन्होंने पढ़ा होगा। शिवजी देखो तांडव करते हैं, संगीत करते हैं, है ना। वीणा वादिनी जो हमारी सरस्वती माता है, सरस्वती माता जिसको हम बोल, जिनको हम बोलते हैं गॉडेस ऑफ, जिनको हम बोलते हैं गॉडेस ऑफ नॉलेज या फिर गॉडेस ऑफ एजुकेशन, है ना, जिनको हम बोलते हैं भैया सरस्वती माता, जिनको हम क्या बोलते हैं, सरस्वती माता। तो सरस्वती माता के हाथ में भी देखो बेटा वीणा होती है, है ना। श्री कृष्ण के बारे में उन्होंने जरूर पढ़ा होगा, श्री कृष्ण बांसुरी बजाते थे। तो अगर वो इतना धार्मिक थी, अगर वो इतना अच्छी थी, तो उनको संगीत से दिक्कत कैसे हो सकती है? मेरा ये दिमाग में आता है, है ना, ऐसा कैसे संभव है कि यार ये दादी जो स्क्रिप्चर्स पढ़ रही हैं, जो दिन भर मनके की माला लिया करती हैं, इवन जो अगर आप मंत्र भी गाते हो कि भैया ओम भूर्भुवः भुवः स्वाहा तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात् इदं गायत्री इदं न मम, अगर आप ये भी गाते हो तो एक लय संगीत के साथ गाते हो। मैं थोड़ा समय ले रहा हूँ, मुझे माफ करना बच्चों, हो सकता है तुम लोगों को मन ना हो कि ये क्या बता रहा हो, कोर्ट से हट करके, कोर्स में इसका कोई लेना देना नहीं है। लेकिन जब राइटर ने ये लिखा तो मेरे दिमाग में और तुम्हारे दिमाग में क्वेश्चन आना चाहिए था, क्योंकि मेरे दिमाग में आया कि भाई दादी स्क्रिप्चर्स पढ़ रही है, दादी धर्मग्रंथ पढ़ रही है, दादी को दिक्कत कैसे हो सकती है। हाँ, सबना मंडल बोल रही हैं कि maybe she didn't like modern music, हो सकता है बेटा, लेकिन फिर उनका ये कहना, फिर उनका ये कहना कि भैया ये जो गाना बजाना होता है, संगीत होता है, ये हार्लट्स के लिए यानी कि प्रोस्टिट्यूट्स के लिए होता है, यानी कि वैश्याओं के लिए होता है, यानी कि दादी पूरी तरीके से बहुत अच्छी नहीं थी मेरे हिसाब से, क्योंकि अगर कोई व्यक्ति किसी और के बारे में बोल रहा है कि वैश्याएं खराब होती हैं, वैश्या खराब तो नहीं होती। आपने अगर नाम सुना होगा रंभा, है ना, रंभा क्या थी, रंभा एक नर्तकी थी, है ना भैया, देव जो हैं आपके इंद्रदेव, इंद्रदेव के दरबार में रंभा नाचा करती थी, कई सारे तो नाचा करते थे, है ना। मॉडर्न स्टूडेंट कह रहा है कि भैया भक्ति सॉन्ग नहीं होंगे। बेटा कई सारे मतलब संगीत की बात हो रही, म्यूजिक क्लासेस दी जा रही है उसको, क्या म्यूजिक क्लासेस, म्यूजिक क्लासेस में हो सकता है उसको हारमोनियम बजाना सिखा रहा हूँ, क्या पता उसको गिटार बजाना सिखा रहा हूँ, we don't know that. चलो इस पर चर्चा हो गई है काफी। हम्म, बिल्कुल वही बात है, भजन भी तो म्यूजिक ही होता है। <laughs> बेटा एक होता है गाना, गीत। हाँ देखो अभी एक और चीज आ गई, देखो वो गाने गाया करती थी, वो सुबह सुबह गीत गाया करती थी। वो बच्चा बोला था ना कि भैया मुझे उनकी आवाज पसंद है, यानी कि वो खुद गाना गा रही हैं और कह रही हैं कि भैया गाना बजाना किसका काम है बेटा, संगीत किसका काम है, संगीत वैश्याओं का काम है और भिखारियों का काम है। ये थोड़ा कॉन्ट्राडिक्टरी हो रहा है मेरे लिए, यानी कि मैं कहूंगा यहाँ पर ऑक्सीमोरॉन है बहुत तगड़ा वाला, है ना। बाकी तुम लोग भी अपने विचार स्पष्ट करना, थोड़ा मैं चाहता हूं कि आप लोग एनालिटिकली सोच पाएं, अपने दिमाग की गौड़ों को दौड़ाएं, है ना। रटने के लिए तो तोता भी बोल देता है ना, राम बोलो राम, तोता बोलता है राम, तो तोते नहीं है ना हम लोग। चलो नहीं ऐसा नहीं बोल सकते दादी अच्छी है नहीं अच्छी है, मैं बस एक इंसान अच्छा बुरा आपके नजरिए पर निर्भर करता है, आप किस तरीके से देख रहे हो। चलो बढ़ते हैं आगे, ये मेरा अनुमान था जो मैंने आपके साथ शेयर किया, बढ़ते हैं आगे। अच्छा अरे यार एकदम समय लेता है थोड़ा सा। सी सेड नथिंग, है ना। तो इस वाक्य में हमने क्या जाना, इस वाक्य में हमने जाना कि दादी थोड़ा सा अनहैप्पी हो गई थी, थोड़ा सा अप्रसन्न हो गई थी। किस बात से? क्योंकि मैं स्कूल जाता था, इंग्लिश स्कूल जाता था और वहाँ पर साइंस पढ़ाई जाती थी, वहाँ पर आर्किमिडीज के सिद्धांत पढ़ाए जा रहे हैं, वहाँ पर दुनियादारी समझाई जा रही कि भैया कैसे दुनिया का जन्म हुआ, कैसे बिग बैंग थ्योरी हुई। और दादी को ये पसंद नहीं आता था क्योंकि दादी को ये लगता था यार यहाँ पे पूजा पाठ की तो बात ही नहीं कर रहे हैं। ऊपर से जब एक दिन बता दिया उसने, ऑथर ने अपनी दादी को कि हमको म्यूजिक की क्लासेस दी जा रही, तब भी उनकी मतलब उनको बुरा लग गया भाई कि भैया ये तो छोटे तबके के लोगों की काम, भैया सज्जन लोगों का काम नहीं है, है ना। तो थोड़ा सा कॉन्ट्राडिक्शन है यहाँ पर। बढ़ते हैं आगे, आगे आ जाओ। देखें, When I went up to the university, अरे कहाँ गया ये है, When I went to university I was given a room of my own. जब मैं यूनिवर्सिटी गया, जब मैं अपने कॉलेज गया तो मुझे अपना खुद का कमरा दिया गया। अब उससे भी अलग हो गया है ना दादी से। I was given a room of my own. The common link of friendship was snapped. Snap मतलब टूट गई। जो कॉमन लिंक थी हमारी और दादी के बीच में एक कमरा था जिसमें हम दोनों साथ में रहते थे। अब वो लिंक भी क्या हुई बेटा, सौरभ शाक्या बेटा, मोनोपोली का मतलब होता है किसी, आ, जैसे कि अगर मैं बोलूं कि मेरे घर पे पापा की मोनोपोली चलती है, बस पापा की ही बातें चलती हैं, बाकी किसी की नहीं, पापा के अलावा कोई कुछ नहीं करेगा, है ना। मोनोपोली का मतलब होता है जैसे कि किसी एक ही आदमी का शासन चलना, किसी एक ही आदमी का हक होना। तो उनका दादी का मानना था कि भैया ये जो संगीत वंगीत है ना, उनकी छोटे लोगों को मोनोपोली वही करे तो अच्छा लगता है, इस तरीके से, ठीक है ना। English with Shivraj, hi I need to contact you and discuss something please sir. Okay बेटा, मेरा कॉन्टैक्ट ले लो आप, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, ये लो कॉन्टैक्ट। मेरी ये ईमेल आईडी है Aditya dot Tiwari as the rate Adda two forty seven dot com. बाकी टेलीग्राम पर भी मिल जाएंगे आदित्य भैया के नाम से, अगर शेयर करोगे फोटो लगी हुई है, ठीक है, कोई दिक्कत? हाँ बेटा प्रियांशी मिश्रा बोलो, सुन रहे हैं आपकी बात भी सुन रहे हैं, आप लोग बताओ तो, भावनाएं तो बताओ भैया, कहना क्या चाहते हो। चलो तो हम कहाँ पर आ गए थे, ग्यारह, ग्यारह के बाद कितने हैं, सोलह तक, सही है, है ना, बढ़िया। हम्म बताओ। चलो आज के लिए इतना ही बेटा, मैंने जिसको जो देना था दे दिया है ना, कॉन्टैक्ट वॉन्टैक्ट जो भी समस्या हो बताना। और अरे ये खुल गया क्या, चलो बाकी, अरे यार ये पता है हैंग हो रहा है आज थोड़ा, हाँ ठीक है, तो सभी लोग सब्सक्राइब करो भाई, लाइक वाइक शेयर कर देना। और जिन भी बच्चों को क्लास अच्छी लगी वो लोग एक चीज़ जरूर लिखेंगे जाकर के कमेंट सेक्शन में, आदित्यम शरणम गच्छामि। और आपकी जो भी समस्या है आप लोग कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो। और मेरी ईमेल आईडी आप सभी के पास है ही, कोई समस्या हो तो आप लोग कर लेना, अगर मेरे बस में होगी आपकी समस्या का समाधान तो जरूर हो जाएगा। ठीक है, मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद। अपना और अपनों का ख्याल रखें, और अगली क्लास में इससे ज़्यादा एनर्जी के साथ मैं आपसे मिलूंगा, ये मेरा वादा है, ठीक है ना। चलो।